और भाई ये की से भी खुल जाती है और यहाँ पे ये बटन लगा हुआ है, अगर चाबी इसके पास होगी तो आप बटन को दबाओगे ना तो ये बंद हो जाएगी, ठीक है, और इसी से खुल भी जाएगी, बटन दबाते खुल भी जाएगी। हेलो दोस्तों, Hare Krishna. तो कैसे हो आप सब? होप आप सब अच्छे हो गए। भाई सुबह सुबह उठ के पहले मैं गया था स्कूटी में हवा डलवाने, हवा बिल्कुल नहीं थी, और स्कूटी में तेल डलवाने, तेल था लेकिन फिर भी फुल करवाने के लिए चला गया था। तो बस अभी जा रहा हूँ दूध लेने के लिए, और आके ना आपको नेक्सॉन के रिगार्डिंग कुछ बताता हूँ। मुझे दो साल हो गए नेक्सॉन चलाते हुए, तो मेरे को लगता है अब उसका ऑनरशिप रिव्यू ना अच्छा जाएगा, तो आज बता दूंगा मैं आपको उसके बारे में। ठीक नहीं भाई? क्या बोलता है?
ठीक है।
ओके।
अब व्लॉगिंग चैनल से रिव्यू चैनल बन जाएगा।
अरे नहीं, एक्चुअल में देखो मैं बताता हूँ, है मेरा व्लॉगिंग चैनल ही, ऐसी दिक्कत नहीं है, है व्लॉगिंग चैनल ही, लेकिन एक रिव्यू तो देना चाहिए ना यार। तो भाई मैं इसीलिए रिव्यू देता हूँ आपको कि क्या है क्या नहीं है। व्लॉगिंग चैनल है मेरा, SUBSCRIBE कर देना फटाफट आप, ठीक है ना। तो भाई हम आ गए हैं नेक्सॉन में, ये है नेक्सॉन कार। आज मैं करने जा रहा हूँ ओनरशिप रिव्यू, मतलब ऐसे आपको पॉइंट नहीं बताऊंगा कि जैसे प्रॉपर वीडियो में होते हैं मेरा, क्योंकि व्लॉगिंग चैनल है तो मैं व्लॉग के अकॉर्डिंग बताऊंगा आपको कि इसका क्या है क्या नहीं है। ऑलमोस्ट आपको वैसे सब कुछ तो पता ही होगा कि क्या है इसमें क्या नहीं है, बट मैं बीच की बातें बताऊंगा, बीच की चीज़ें बताऊंगा क्या क्या होती हैं। पीछे भाई इसमें स्पीकर पड़ा हुआ है, मैं आपको ये दिखा दूं। मैं अभी तक इसका ये भी नहीं उतरा है क्योंकि अपने को ऐसे उतारा उतारा मैंने कुछ नहीं है। और स्टार्ट करके दिखाता हूँ मैं। ये मैंने ये मैंने स्टार्ट की और ये आया, ये देखो ये आ रहा है, ये दिख रहा है आपको सिटी मोड लिख रखा है इसमें, ये वाला। इसमें आपने कभी नहीं चलानी गाड़ी, हमेशा आपने चलानी है, यहाँ से चेंज हो जाता है,
Economy drive mode activated.
eco आ गया ना, Eco mode, इसमें ही चलानी है हमेशा आपने, अगर एवरेज निकालनी है तो। और भाई एवरेज इसकी ऑटोमेटिक की वैसे है बहुत गंदी एवरेज है, आठ की एवरेज है, मैंने जो एज्यूम किया है अभी तक जितनी मैंने चलाई है आठ की एवरेज है। लेकिन अगर आप इको मोड में चलाते हो ना तो आपको बहुत तगड़ी एवरेज आ जाती है। मैंने लास्ट ट्रिप मारा था बठिंडा से चंडीगढ़, तो आपको मैं दिखा देता हूँ तब की एवरेज क्या है। ये देखो आठ की एवरेज निकली है जो मैंने सिटी मोड पे चलाई है। ये मैंने सबसे बड़ी गलती की है, बिल्कुल आपको डीप लेके जा रहा हूँ आपको, अगर ध्यान रखना नेक्सॉन को कभी सिटी मोड पे नहीं चलाना। पाँच हज़ार से ऊपर किलोमीटर मैंने चलाए थे, आठ की एवरेज आई है। उसके बाद मैंने इको मोड स्टार्ट किया था तो तेरह साढ़े तेरह की एवरेज निकाली है। उसके बाद मैंने अच्छे से चलाई, मतलब कुछ पाँच किलोमीटर मैंने बढ़िया से चलाई तो बीस की एवरेज आई है। तो भाई लगभग लगभग इसकी बीस की एवरेज आई है, छोटी बात नहीं है। आप देख सकते हो, मैं सिर्फ इसका ओनरशिप रिव्यू मैं इसीलिए आपको दे रहा हूँ, इसको बंद कर देता हूँ मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि कईयों को ना वहम हो जाता है कि यार हमारी तो, मेरी जो गाड़ी है वो है Nexon X Z A plus automatic है मेरी। तो भाई इसलिए इसमें मैंने जब भी चलाई है सिटी मोड में, क्योंकि जब स्टार्ट करोगे ना आपका सिटी मोड आएगा ऑटोमेटिक, तो आपको ये घुमाना पड़ेगा। स्पोर्ट्स मोड भी है, सिटी मोड भी है, इकोनॉमी मोड भी है। तो आप इको पे ही रखना तो बहुत अच्छी एवरेज आएगी, और अपने एवरेज के अकॉर्डिंग चलाना तो बहुत सही, मतलब एक फील वाली एवरेज आपको पता लग जाएगा कि हाँ अच्छी एवरेज है, तेल भी ज़्यादा खर्च नहीं होगा, ठीक है। तो यही मेरा आज का मोटिव था आपको बताने के लिए नेक्सॉन के रिगार्डिंग। मैंने सनरूफ वाली नहीं ली थी क्योंकि मुझे पसंद नहीं थी वो, इतना छोटा सा सनरूफ है, मेरे को पसंद ही नहीं थी बिल्कुल भी। और बाकी इसका सब कुछ बहुत बढ़िया है, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, ज़बरदस्त है। बाकी और भी कुछ पूछना हो मेरे को कमेंट कर सकते हो, मैं बता दूंगा आपको। तो गाड़ी का आपको कैसे लगा, जो मैंने मतलब जो मैंने फील किया ना गाड़ी के बारे में, वो मैंने आपको बता दिया। तो मैं घर पे आ गया था खाना खाने के लिए। अब खाना खाने के बाद अब हम चलते हैं साइकिलिंग करने के लिए, वो ज़रूरी है यार। आज थोड़ा लंबा गेड़ा लगाए हैं, कल एक घंटा चलाई थी, आज देखते हैं कितने घंटे चलती है साइकिल। जहाँ थोड़ा हिम्मत हारी वहाँ मैं वापस आ जाऊँगा। ठीक भाई निकल गया हूँ मैं साइकिल पे, टाइम हो गया साढ़े छः हो गया अभी। देखते हैं कितना कवर करूँगा, जितना भी करूँगा देखते रहना मेरे साथ, बने रहना आज वीडियो में। मैंने टाइमर लगा लिया, अभी साढ़े ग्यारह मिनट हुए हैं चलाते हुए। जितना भी होगा मैं सच बताऊंगा आपको। ये चल रहा है, पहुंच गया, अब पहुंचा हूँ। टाइम देखो, पूरे पूरे दो घंटे में आठ मिनट बस बचे हैं। चलता हूँ ऊपर, ऊपर से बात करते हैं। भाई मैं ऊपर आ गया हूँ, अभी पहले मैं जाऊँगा नहाने के लिए, फिर आके एडिटिंग करूँगा। और आज मैं निकला था घर से साढ़े छः बजे करीब, और एक डेढ़ घंटा में मैं पहुँचा था। ज़ीरकपुर से भी आगे मैं गया था, और उसके बाद बहुत भूख लगने लगी थी। फिर मैंने वहाँ पे बैठ के एक डेढ़ घंटा मैं बैठा, वहाँ पे मैंने एवोकाडो सैंडविच और किनोया का कुछ वो बाउल सा खाया था, बहुत टेस्टी था वो भी, बहुत अच्छा था। बस वो खा के थोड़ी देर में बैठा, उसके बाद मैं वहाँ से निकल गया था। तो यहाँ पे आते आते भाई मुझे दस बज गए हैं, मतलब आज टोटल मैंने दो घंटा साइकिल चलाई है। ठीक है, आज के लिए बहुत है, बढ़िया है। आज एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं हुई है, लेकिन साइकिलिंग जो हुई है यार ये एक्सरसाइज से बेटर थी, मुझे ऐसा लग रहा है, बहुत बढ़िया थी। अभी मैं फुल पैक हूँ, अभी एकदम से कपड़े नहीं उतारूंगा क्योंकि पूरा भीग रखा हूँ पसीने में। बस नहा के फिर बैठता हूँ एडिटिंग करने के लिए। तो अभी दस बज चुके हैं, उसके बाद अब दस बज गए हैं, अब नहाने में टाइम लग जाएगा, साढ़े दस बज जाएंगे। साढ़े दस बजे अब कुछ खाऊंगा, थोड़ा सा सैलेड ही खाऊंगा मैं। अब बस थोड़ा डाइट पे फोकस रखूंगा, क्योंकि डाइट पे फोकस रखूंगा तभी सेटिंग से हो पाएगी, वरना तो यार दिक्कत ही रहेगी ना। सुबह जाना है हमने जगन्नाथ जी के ड्रेसेस लेने के लिए लुधियाना। मामू का कॉल भी आया था रास्ते में कि सुबह चलना है, तो ठीक है भाई, फिर सुबह के सुबह बताएंगे। नेक्सॉन में ही जाऊंगा तो देखते हैं। और कल यार नेक्सॉन को देना सर्विस के लिए भी, और परसों का हो सकता है मेरा प्लान बने कहीं का। मैं पहले नहीं बताना चाहता आपको क्योंकि फिफ्टी फिफ्टी है यार, वो बन भी सकता है नहीं भी बन सकता, तो ऐसा ही है परसों का प्लान। आज की वीडियो मैं यहीं पे समाप्त कर। लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज़ करते रहना मेरी मोटिवेशन के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, Hare Krishna.